तो ये देखिए एक हमारा छोटा सा सेटअप है जो मैंने एक वॉल बनाई है, जो दो तरफ हमारे पास ये फ्रंट और जो बैक का वॉल है। ये देखिए ये जो वॉल है इसमें मैंने ये फुल्ली रिफ्लेक्टेड वॉल है। ये देखिए इस तरीके से रिफ्लेक्शन मैंने फुल रखा है, ब्लेंड मटेरियल अप्लाई किया हुआ है और इस पर फुल रिफ्लेक्शन मैंने दिया हुआ है। अब इसको मैं रेंडर करता हूँ। ये देखिए specular को हमने ज़ीरो कर दिया और रेंडर करते हैं। तो ये जो हमारे specular कमांड है जो हमने वॉल बनाई हुई है उस पर ये रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा है। तो अब हम लोग क्या करते हैं, ये हमने specular को ज़ीरो रखा और रेंडर किया तो ये देखिए अभी हमारा कुछ भी आउटपुट नहीं आया। अब specular जो हमारा है ray depth specular, इसको मैंने थ्री टाइम्स बढ़ा दिया है, मैंने यहाँ पे थ्री कर दिया। तो ये देखिए ये हमारा जो specular है वो तीन बार हमें दिखाई दे रहा है। ये हमें एक तरीके से गैलरी टाइप की दिखाई दे रही है। ये रेंडर हो रहा है सीन। तो ये देखिए ये हमारा नॉर्मली सिर्फ specular है वो बाउंस हो रहा है। ये देखिए अभी हमने जो ये थोड़ा सा हमने क्वालिटी इंक्रीज़ कर दी है डिफ्यूज़ की, नॉइजी सा आ रहा है हमारा सीन, तो मैंने थोड़ा सा क्वालिटी इम्प्रूव कर दिया है। अब इसको हम लोग रेंडर करते हैं। इसको मैं रेंडर करता हूँ अब, तो ये रेंडर हो रहा है हमारा। अब इसी में इसको हम लोग स्नैपशॉट रख लेते हैं। ये देखिए पहले में हमने विदाउट specular, दूसरे में हमने थ्री रखा और इसको मैं एक बार और इंक्रीज़ कर लेता हूँ। मैं फाइव टाइम्स रख लेता हूँ ray depth specular को और रेंडर करता हूँ। तो ये देखिए हमारा सीन रेंडर हो रहा है। जो हमारा कैमरा एंटी अलियासिंग है थ्री है, डिफ्यूज़ है थ्री है, जो सैम्पलिंग की सेटिंग है थोड़ी सी हाई रखी हुई है, क्वालिटी और अच्छी निकलेगी। जो इस तरीके का सीन होता है उसमें थोड़ी सी सेटिंग अच्छी रखनी पड़ती है क्योंकि नॉइज़ प्रोमिनेंट दिखाई देता है, तो हमें नॉइज़ को रिमूव करने के लिए कैमरा एंटी अलियासिंग को बढ़ाना पड़ता है। सो, ये हमारा सीन रेंडर हो गया। अब ये देखिए कितना क्लियर सीन हमारा रेंडर हुआ है। जो ray depth specular बाउंस है उसको फाइव रखा है, ये देखिए कितना क्लियर है। ये वन है, ये थ्री है, ये फाइव है। तो इस तरीके का हमारा कुछ रिजल्ट आया। तो ये हमारा ray depth specular इस तरीके से हमारा वर्क करता है। सो thank you दोस्तों, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.